हैलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम देखेंगे लाभ हानि प्रॉफिट एंड लॉस। जी हाँ, क्या देखेंगे? लाभ और हानि, प्रॉफिट एंड लॉस। इसके हम आज सात टाइप के बारे में अध्ययन करेंगे, सात प्रकार के बारे में। और ये सातों प्रकार यदि आप जान लेंगे तो आप इस, इसके मास्टर बन जाएंगे। जी हाँ, मतलब आपको लाभ हानि का कोई भी और टॉपिक, कोई भी और प्रकार का क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगा। और हम इसको बिल्कुल बेसिक से देखेंगे, बिल्कुल शुरुआत से देखेंगे। आपको कुछ भी नहीं आता होगा फिर भी आपको आ जाएगा समझ में। तो वीडियो पूरा शुरू से अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और पूरा शुरू से देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। साथ ही मैंने रीजनिंग व मैथ के जितने भी वीडियो मैं अपलोड किया हुआ हूँ पहले, सभी के प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला क्या है हमारा यहाँ, इसमें जो जो शब्द आते हैं उनके बारे में हम कुछ चर्चा कर लेते हैं, दो चार शब्दों के बारे में। आपका आता है क्रय मूल्य, जिसको बोला जाता है कॉस्ट प्राइस, जिसको आपको सीपी से दर्शाया जाता है। किससे दर्शाया जाता है क्रय मूल्य को? सीपी से। इसको बोला जाता है कॉस्ट प्राइस। लाभ हानि में सारे शब्द आते हैं आपके। क्रय मूल्य का मतलब है कोई भी वस्तु आप जितने में बेच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, मतलब खरीद रहे हैं, सॉरी, कोई भी वस्तु, जैसे कोई भी आप पेन खरीदते हैं पाँच रुपये में, तो आपका क्रय मूल्य है। क्या है क्रय मूल्य? यदि आप इसी पेन को आप बेच देते हैं छः रुपये में किसी के पास, क्या करते हैं, इसी पेन को छः रुपये में बेच देते हैं, तो आपका कहलाता है विक्रय मूल्य। क्या कहलाता है वो? विक्रय मूल्य, जिसको बोला जाता है सेलिंग प्राइस। क्या बोला जाता है? सेलिंग प्राइस। ठीक, तो क्रय मूल्य क्या हुआ? जिस सामान को आप जितने रेट से खरीदते हैं वो उसका क्रय मूल्य होता है, और जितने रेट से आप उस सामान को बेचेंगे वो, वो उसका विक्रय मूल्य होता है। तो क्रय मूल्य को सीपी से दर्शाते हैं, विक्रय मूल्य को एसपी से दर्शाते हैं। क्रय मूल्य को कॉस्ट प्राइस बोला जाता है, विक्रय मूल्य को सेलिंग प्राइस। अब आगे हम शब्द देख लेते हैं। आगे आपका आता है लाभ। तो लाभ क्या होता है? लाभ ये होता है, मान लीजिए आपने पेन को अभी कितने में खरीदा था, पाँच रुपया में, बेच कितने में दिए आप, छः रुपये में। ठीक, तो छः में से पाँच घटाएंगे आपका कितना आएगा, एक रुपया। तो ये आपका लाभ कहलाएगा। मतलब कोई भी चीज़ को आप ज़्यादा रुपए में बेचेंगे और कम में खरीदेंगे तो जो भी आपको प्रॉफिट होता है, ठीक ना, इसी को इंग्लिश में बोला जाता है प्रॉफिट। क्या बोला जाता है? प्रॉफिट बोला जाता है, ठीक, जिसको पी से भी दर्शाते हैं। तो जब भी आपका आपके बेचे गए मूल्य जितना ज़्यादा होता है वो उसका लाभ कहलाता है। इसको आप नॉर्मल भी समझ में आया होगा कि आपको मान लीजिए छः रुपया में बेच दिए कुछ पेन और पाँच रुपया में खरीदे, तो ये आपका एक रुपया लाभ हो गया। यहीं यदि उल्टा इसका हो जाए हानि, हानि क्या होता है, तो मान लीजिए आपने कोई भी चीज़ खरीदा, एक घड़ी आप खरीदते हैं सौ रुपये में और इसको आप बेच देते हैं नब्बे रुपये में। कितने में बेच देते हैं? सौ रुपये में आपने खरीदा, तो क्या हो गया उसका कॉस्ट प्राइस, मतलब सीपी हो गया, और आपने बेचा नब्बे रुपये में, उसका सेलिंग प्राइस हो गया नब्बे रुपये में बेच दिए, तो आपका कितना रुपये घाटा हो गया, आपको दस रुपया का घाटा हो गया, क्योंकि आपने सौ रुपया में खरीदा था, नब्बे रुपये में बेच दिए, दस रुपये का घाटा हो गया।
वो कहलाता है आपका हानि। जी हाँ, क्या कहलाता है? हानि। और यही यदि आप सौ रुपये वाले घड़ी को एक सौ दस रुपया में बेच देते तो आपको दस रुपया क्या हो जाता? फायदा हो जाता, मतलब वही कहलाता है लाभ। क्या कहलाता है? लाभ कहलाता है। ठीक, तो ये हम चार वर्डों के बारे में देख लिए। अब देखिए आपका लाभ और हानि परसेंट कैसे निकालते हैं। तो ये दो प्रकार के हम लाभ हानि के सवालों को हल करते हैं। दो प्रकार से, एक होता है आपका अमाउंट के केस में, दूसरा होता है भाव के केस में। तो हम इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए आपका अमाउंट का केस में क्या होता है। अमाउंट के केस में परसेंट निकालने का जो फार्मूला होता है, किसका लाभ परसेंट, किसका लाभ परसेंट निकालने का बता रहे हैं। ठीक, लाभ परसेंट निकालने के लिए आपको ऊपर में लिखा जाता है लाभ, उसके बाद बट्टा में आपका होता है सीपी, सीपी मतलब क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस, गुणा में यहाँ होता है सौ, सौ गुणा में क्यों होता है? परसेंट के रूप में निकालने के लिए। ठीक, परसेंट के लाभ परसेंट बराबर क्या होता है? लाभ बट्टा में सीपी मतलब क्रय मूल्य गुणा में सौ, ये होता है अमाउंट के केस में लाभ निकालने के लिए। यही यदि हमको हानि निकालना हो तो ये लाभ के जगह आप लिख दीजिए हानि। ठीक, लाभ के जगह क्या लिख दीजिए? हानि लिख दीजिए, और फिर यहाँ आपका हानि परसेंट निकल जाएगा। यहाँ क्या निकल जाएगा? हानि परसेंट। देखिए मतलब अमाउंट के केस में यदि आपको हानि परसेंट निकालना हो क्या हो जाएगा? परसेंट, यहाँ आपका हानि हो जाएगा, उसके बाद बट्टे में आपका हो जाएगा सीपी मतलब क्रय मूल्य गुणा में आपका सौ, इससे निकालते हैं हम हानि परसेंट। ठीक, हानि परसेंट इस सूत्र से निकाला जाता है आपका अमाउंट के केस में। अमाउंट मतलब क्या हुआ? जब रुपया दिया हो, जैसे दस रुपया, पाँच रुपया, आठ रुपया, दस रुपया, जब रुपया दिया हो तो उसको अमाउंट के केस में बोला जाता है। ठीक, तो ऐसे निकालते हैं। आगे हम अभी एक उदाहरण देखेंगे, उससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। दूसरा हम देखते हैं भाव के केस में। तो भाव क्या होता है? भाव मतलब ये होता है आपका कि मान लीजिए आपको पैसा नहीं दिया हो, मात्र वस्तु दिया हो। क्या दिया हो? वस्तु दिया हो। ऐसे भी प्रश्न आएंगे हमारे, हम क्वेश्चन देखेंगे, आपको अच्छे से समझ में आएंगे। मान लीजिए कोई भी जैसे पाँच रुपया, दस रुपया, पंद्रह रुपया, बीस रुपया, ये सब पैसे नहीं न दिए हों, मात्र वस्तु दिए हों कि इतने वस्तु का इतने वस्तु के रूप में, तो उस केस में हम परसेंट लाभ कैसे निकालते हैं? परसेंट लाभ निकालेंगे, ऊपर में तो आपका लाभ ही रहेगा जितना लाभ आएगा, नीचे में आपका एसपी लिखा जाता है यहाँ, मतलब आपका सेलिंग प्राइस लिखा जाता है, गुणा में आपका सौ होता है। तो यही अंतर होता है आपका, जब भाव के केस में हम लाभ परसेंट निकालते हैं तो एसपी करते हैं। ठीक, एसपी मतलब सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य को नीचे लिखते हैं, और अमाउंट के केस में निकालते हैं तो क्रय मूल्य को नीचे लिखा जाता है। तो इसको बहुत ही गलती करते हैं बच्चे, ठीक ना। तो आपका एसपी को लिखा जाता है मतलब सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य को बट्टे में लिखा जाता है भाव के केस में निकालने में। लाभ परसेंट निकालने में लाभ बट्टा एसपी गुणा सौ, और हानि परसेंट यही निकालना हो तो आपका क्या हो जाएगा? हानि बट्टे में आपका एसपी गुणा में आपका सौ, क्या हो जाएगा? बस हानि निकालना हो तो लाभ के जगह हानि लिख दीजिए, बट्टा में आपका वही रहेगा सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य गुणा में आपका सौ। तो ये दो केस होते हैं आपके। ठीक, इसके बारे में अभी हम क्वेश्चनों में ज़्यादा डिटेल से देखेंगे, आपको अच्छे से समझ में आएगा।
अब हम अगला एक टॉपिक है, अब हम देख लेते हैं होल नंबर। ये आपका शब्द है होल नंबर, इसका मतलब हिंदी में होता है पूर्णांक संख्या। क्या होता है? पूर्णांक संख्या। तो इसकी आवश्यकता कहाँ पड़ती है, कैसे पड़ती है, इसके बारे में अभी क्वेश्चन में आपको पता चलेगा। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ परसेंट को होल नंबर में कैसे चेंज करते हैं। परसेंट मतलब मान लीजिए आपके पास कितना है, बीस परसेंट है, ये क्या है आपका, मान लीजिए लाभ है, या कुछ भी हो, मान लीजिए बीस परसेंट है। इसको होल नंबर मतलब पूर्ण संख्या में कैसे चेंज करते हैं, बीस बट्टा सौ करके इसको चेंज करते हैं। क्या कर देते हैं, बट्टे में सौ कर देते हैं, तो यहाँ परसेंट हट जाता है। होल नंबर का मतलब ये होता है कि परसेंट को हटा देना। तो बीस परसेंट मतलब बीस बट्टा सौ, परसेंट हट गया। अब इसको काट लीजिए, जीरो में जीरो गया, दो एक कम दो, दो पंचे दस, कितना हो जाएगा आपका एक बट्टा पाँच। तो इसका होल नंबर बीस परसेंट का होल नंबर क्या हो जाएगा, एक बट्टा पाँच होगा। क्या होगा, एक बट्टा पाँच होगा बीस परसेंट का होल नंबर मतलब पूर्ण संख्या। अब ये तो एक बट्टा पाँच हो गया, ठीक ना, होल नंबर। लेकिन यही आपका बीस परसेंट लाभ रहेगा। क्या रहेगा, बीस परसेंट लाभ रहेगा। तो इसको हम कैसे हल करेंगे क्वेश्चनों में, इसको होल नंबर में चेंज करके यहाँ आपका एक बट्टा पाँच जो आएगा, ठीक ना, तो यहाँ लाभ है, क्या है, लाभ है, तो पाँच को हम ले जाएंगे ऊपर और एक के साथ जोड़ देंगे। क्या करेंगे, पाँच धन एक बट्टा में पाँच, पाँच धन एक बट्टा में पाँच करेंगे, कितना आ जाएगा आपका छः बट्टा पाँच, कितना आएगा छः बट्टा पाँच। तो लाभ परसेंट जब रहेगा तो हम नीचे वाले को ऊपर में ले जाके जोड़ देंगे तो आपका छः बट्टा पाँच हो जाएगा। यहीं यदि आपका रहे हानि परसेंट, क्या बीस परसेंट आपका क्या रहेगा यहीं हानि, प्रश्न में आपको पता चलेगा कैसे हल करेंगे, कम समय में देखिएगा कैसे हल किया जाता है इसको, ठीक। बीस परसेंट यदि हानि रहे तो इसको हम क्या लिखेंगे, होल नंबर इसका क्या हो जाएगा, अभी निकाले थे हम एक बट्टा पाँच होता है इसका पूर्ण संख्या एक बट्टा पाँच। अब हानि के लिए क्या करेंगे, तो नीचे वाले से ऊपर वाले को घटा देंगे, मतलब पाँच में एक को घटा देंगे, बट्टा में पाँच करेंगे, कितना आ जाएगा आपका चार बट्टा पाँच, कितना आएगा चार बट्टा पाँच। तो हानि परसेंट के लिए हम ऐसे निकालेंगे आपका चार बट्टा पाँच हो जाएगा, और लाभ परसेंट के लिए आपका क्या हो जाएगा, यही आपका हो जाएगा छः बट्टा पाँच। मतलब लाभ परसेंट में हम नीचे वाले और ऊपर वाले को जोड़ देते हैं क्योंकि लाभ मिलता है, प्रॉफिट मिलता है, और हानि वाले में हम घटा देते हैं, ठीक, मतलब हमें हानि होता है, ठीक। तो इसका यूज हम देखेंगे अभी कहाँ होता है, कैसे होता है। तो देखिए अब टाइप फर्स्ट पहले प्रकार के हम क्वेश्चन की यही चर्चा करते हैं, ठीक। उसके बाद आपको ट्रिक के साथ बताया जाएगा, वीडियो पूरा शुरू से अंत तक देखिएगा, अच्छे से आपको समझ में आएगा, आप मास्टर बन जाओगे लाभ व हानि के। इसके बाद आपको कोई भी वीडियो देखना नहीं पड़ेगा। तो देखिए आपका क्या होता है, जब दो वस्तुएं आपका यहाँ हम देख रहे हैं पहला क्वेश्चन टाइप, इसमें आपका जब दो वस्तुएं समान मूल्य पर बेची जाए, मतलब कोई भी दो वस्तु हो समान मूल्य पर बेची जाए तो कैसे उसको हल करेंगे। जैसे देखिए यहाँ आपका उदाहरण दिया हुआ है, क्या एक व्यक्ति दो कुर्सियां 120 प्रति कुर्सी के दर से बेचता है, तदनुसार एक कुर्सी पर 25 परसेंट लाभ कमाता है और दूसरी पर 25 परसेंट हानि उठाता है। इस प्रकार उस व्यक्ति की कुल हानि कितने रुपए की है। क्या बोल रहा है, देखिए हमने किस टाइप के प्रश्न देख रहे हैं कि जब दोनों वस्तुओं का, ठीक ना, मूल्य समान हो, क्या हो मतलब सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य, मतलब जितने में बेच रहा है वो मूल्य समान हो। यहाँ देखिए दो कुर्सियां हैं, दोनों कुर्सियों का मूल्य कितना है 120 रुपए, दोनों कुर्सियों को कितने में बेच रहा है 120 रुपए में बेच रहा है। तो जब भी ऐसे आपके आए और लाभ व हानि परसेंट बराबर हो, मतलब दो, जब भी दो वस्तुओं का सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य बराबर हो और लाभ व हानि परसेंट बराबर हो, ठीक ना, तो डायरेक्ट आप कैसे निकालेंगे, तो इसका डायरेक्ट सूत्र होता है आपका एक्स स्क्वायर बट्टा सौ। क्या होता है, एक्स स्क्वायर बट्टा सौ, ये आपका सूत्र होता है। और साथ ही जब लाभ व हानि परसेंट बराबर हो और दोनों वस्तुओं का सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य बराबर हो तो सदैव हानि होती है। क्या होती है, सदैव हानि होती है। यहाँ आपको पूछे भी कि लाभ होगा या हानि, तो आपको बताना है डायरेक्ट हानि, आंख मूंद के आपको बोल देना है कि हानि होती है। जब भी दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य बराबर होता है और परसेंट लाभ परसेंट व हानि परसेंट बराबर होते हैं तो सदैव हानि होती है। सदैव क्या होती है, हानि होती है। इसको आपको नोट करके लिख लेना है, सदैव हानि होती है। साथ में आपका ये सूत्र लगता है एक्स स्क्वायर बट्टा सौ। एक्स का मान आप या तो लाभ परसेंट लिख लीजिए या हानि परसेंट, तो एक्स का मान हो जाता है। तो क्या हो जाएगा यहाँ एक्स स्क्वायर बट्टा सौ, मतलब पच्चीस गुणा पच्चीस बट्टा में आपका कितना हो जाएगा यहाँ सौ, पच्चीस गुणा पच्चीस बट्टा में सौ, तो यहाँ कितना हो जाएगा पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चक्को सौ, मतलब पच्चीस बट्टा चार आ गया। कितना आया यहाँ पच्चीस बट्टा चार। इसको यदि हम सही के रूप में लिखें, यहाँ आपका कितना आ गया, देखिए पच्चीस बट्टा में यहाँ चार आया है। सही के रूप में लिखना चाहें तो चार छंग चौबीस, ठीक, छः सही एक बट्टा चार परसेंट। इसको क्या बोल सकते हैं, छः सही एक बट्टा चार परसेंट या फिर पच्चीस बट्टा चार परसेंट, जो भी आपके ऑप्शन में रहे आपको लगा देना है। ठीक, सही के रूप में चेंज रहेगा तो छः सही एक बट्टा चार परसेंट, नहीं तो पच्चीस बट्टा चार परसेंट। तो ऐसे आपका क्या हो जाएगा ये हानि, तो कितना आएगा इसका आंसर आपका छः सही एक बट्टा चार परसेंट यहाँ हानि हो जाएगा, इसका इसमें आपका हानि हो जाएगा, या फिर पच्चीस बट्टा चार परसेंट। तो आपको ऐसे जब भी दोनों के विक्रय मूल्य समान हो, लाभ हानि परसेंट समान हो, तो ऐसे आपको प्रश्नों को हल करना है। ठीक, और यदि यही आपका बेचता है के जगह क्या हो जाता, खरीदता है, क्या हो जाता, खरीदता है, बेचता है के जगह खरीदता है हो जाता, तो ये कौन सा मूल्य हो जाता आपका, क्रय मूल्य। क्या होता, क्रय मूल्य, मतलब कॉस्ट प्राइस आपका हो जाता। और जब भी आपके दो वस्तुओं के कॉस्ट प्राइस बराबर हो, ठीक ना, कॉस्ट प्राइस मतलब क्रय मूल्य खरीदा गया मूल्य बराबर हो और लाभ हुआ हानि परसेंट बराबर हो, तो वहाँ न तो लाभ होता है न तो हानि होता है, मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस। क्या होता है, नो प्रॉफिट नो लॉस।
नो प्रॉफिट नो लॉस, मतलब न तो हानि होती है न तो लाभ होता है। यदि यहाँ खरीदा गया मूल्य होता है तो यहाँ न तो हानि होता न तो लाभ होता, मतलब जीरो हो जाता है आपका, हानि भी नहीं होता लाभ भी नहीं होता। तो आपको ये नोट में याद रखना है कि जब भी बेचा जाता है समान रेट से और समान लाभ हुआ परसे, लाभ परसेंट व हानि परसेंट में, तब सदैव हानि होती है। लेकिन उसी को यदि खरीदा जाता है तो आपका न तो हानि होती है न तो लाभ होती है, ठीक, हानि लाभ कुछ भी नहीं होता है। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ आपका दूसरा प्रश्न ये देखिए आपका है दूसरा प्रश्न दूसरे टाइप का। हर एक टाइप के हम दो प्रश्न लेंगे, लेकिन पहले टाइप का बस एक प्रश्न लिया गया है, ठीक ना। बाकी हम सात टाइप के प्रश्नों को देखेंगे। यहाँ देखिए टाइप सेकेंड में क्या है, जब कुछ वस्तु का क्रय मूल्य कुछ वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर हो, क्या हो, जब कोई वस्तु का कुछ वस्तु का क्रय मूल्य कुछ वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर हो, तब कैसे आप प्रश्नों को हल करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, नीचे आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, कैसे हल करेंगे। आपका प्रश्न यहाँ दिया हुआ है, क्या प्रश्न दिया हुआ है, पंद्रह सेबों का क्रय मूल्य पच्चीस सेबों के विक्रय मूल्य के बराबर है, हानि प्रतिशत है, ठीक ना, हानि परसेंट कितना है ये बताना है आपको। क्या बोला है, पंद्रह सेबों का क्रय मूल्य पच्चीस सेबों के विक्रय मूल्य के बराबर है। ध्यान से देखिए, तो जो मैंने आपको बताया था कि अमाउंट के केस में मतलब दो प्रकार के लाभ व हानि परसेंट निकाले जाते हैं, एक अमाउंट के केस में, दूसरा आपका भाव के केस में, ठीक। तो यहाँ देखिए आपका, यहाँ देखिए तो क्या दिया है, पंद्रह सेब और पच्चीस सेब, केवल यहाँ वस्तुओं की संख्या दी हुई है। क्या दी हुई है, वस्तुओं की संख्या। क्या यहाँ पैसा दिया हुआ है, एक रुपया, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, सौ रुपये, कुछ भी दिया हुआ है? यहाँ पैसा नहीं दिया हुआ है। क्या नहीं दिया हुआ है, पैसा नहीं दिया हुआ है, केवल यहाँ वस्तु दिए हुए हैं पंद्रह सेब और पच्चीस सेब, मतलब वस्तुओं की संख्या केवल दिया हुआ है। तो यहाँ कौन सा केस आपका लागू होगा, भाव का केस। क्या लागू होगा, भाव का केस, जो मैंने शुरू में आपको बताया था। क्या लागू होगा यहाँ, भाव का केस लागू होगा। साथ में यहाँ क्या निकालना है, हानि परसेंट निकालना है। तो हानि परसेंट का मैं आपको फार्मूला क्या बताया था, हानि परसेंट का, यहाँ आपको करना है ऊपर में हानि लिखना है, बट्टे में आपको करना है सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य को लिखना है, गुणा में आपको सौ करना है। ये आपको करना है हानि परसेंट निकालने के लिए, बताया था मैं भाव के केस में। अब यहाँ देखिए हानि कितना हो रहा है, तो कितने पंद्रह सेब को जितना में खरीद रहा है, पच्चीस सेब को उतना में बेच रहा है। क्या कर रहा है, पंद्रह सेब को जितना में खरीद रहे हैं उतने सेब को पच्चीस, उतने में पच्चीस सेबों को बेच रहे हैं। तो कितने सेब की हानि हो रही है, तो पच्चीस में पंद्रह घटा दोगे तो कितने सेब की हानि हो रही है, दस सेब की हानि हो रही है। यहाँ देखिए कितने सेबों की हानि हो रही है, दस सेब की हानि हो रही है। तो हानि के जगह आपका क्या हो जाएगा, यहाँ हानि के जगह क्या लिखेंगे हम, दस। क्या लिखेंगे, दस, क्योंकि हानि कितने सेब की हो रही है, पच्चीस में पंद्रह घटा दिए, दस सेब की हानि हो रही है, तो हानि के जगह दस लिख दिए। अब यहाँ नीचे में एस पी, एस पी मतलब सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य मतलब बेच, बेचने वाला मूल्य कितना है, तो बेचने वाले वस्तु की संख्या कितनी है 25, तो नीचे में आपका हो जाएगा 25। बेचने वाले वस्तु की संख्या कितनी 25, तो नीचे में आपका हो गया 25, गुणा में आपका हो जाएगा 100। क्या होगा, गुणा में 100 दे जो यहाँ दिया हुआ है। अब इसको आप हल कर लीजिए तो 25 से कम 25, 25 चक्को 100, क्या हो गया 25 से कम 25, 25 चक्को 100, 10 चक्को आपका 40। यहाँ 10 गुणा 4 कर देंगे तो आपका 40, मतलब 40% कितना निकला 40%। क्या है ये, हानि है आपका। हानि परसेंट निकाले, कितने परसेंट हानि हुए, 40% हानि हुआ। तो यहाँ आंसर इसका कितना हो जाएगा आपका 40% हानि। क्या हो जाएगा 40% हानि हुआ। ठीक, तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। चलिए इसी टाइप से नहीं समझ आया होगा तो दूसरा प्रश्न देखते हैं सेम टाइप का। ठीक, ये है अगला प्रश्न, देखिए क्या है अगला प्रश्न आपका, 40 वस्तुओं का लागत मूल्य 25 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तदनुसार लाभ का परसेंट ज्ञात कीजिए। यहाँ क्या बोल रहा है, लाभ का परसेंट। आप देख के भी बता सकते हो, 40 वस्तुओं का जितना लागत मूल्य मतलब होता है आपका क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब खरीदा गया मूल्य। ठीक, लागत मूल्य को एक तरफ से आप क्रय मूल्य बोल सकते हो। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, 40 वस्तुएं जितना में खरीद रहा है, 25 वस्तुएं उतने में बेच रहा है। मतलब आपका 40 वस्तु जितना रेट से जितना में खरीद रहा है, जैसे 200 रुपये में मान लीजिए 40 वस्तुओं को खरीद रहा है तो 25 वस्तुओं को 200 रुपये में बेच रहा है। मतलब यहाँ क्या कर रहा है, इसको लाभ मिल रहा है। कितने का लाभ मिल रहा है, तो देखिए 40 वस्तुओं में 25 वस्तुओं को उतने में बेच दिया जितने में 40 को खरीदा, तो लाभ कितना मिला आपका, 40 में 25वां को घटा दोगे तो कितना लाभ मिलेगा, 15। मतलब 15 वस्तुओं का यहाँ क्या मिलेगा, लाभ मिलेगा। कितने का, 15 वस्तुओं का यहाँ आपका लाभ मिलेगा। लाभ कितने का मिला, तो 15 वस्तुओं का आपका लाभ मिल गया, 15 वस्तुओं का लाभ मिला। अब लाभ परसेंट निकाल लेते हैं। लाभ परसेंट आपका क्या होता है, लाभ ऊपर में लिखते हैं, बट्टे में नीचे में आपका क्या लिखते हैं, सेलिंग प्राइस, क्योंकि ये भी भाव के केस में है। 40 वस्तु 25 वस्तु, यहाँ पैसा वैसा नहीं दिया है, 1 रुपया 5 रुपया 10 रुपया 100 रुपया पैसा का यहाँ मोल नहीं है, केवल वस्तुओं की संख्या दी हुई है, तो भाव की केस लेंगे। तो लाभ बट्टा सेलिंग प्राइस गुणा में आप 100 कर देंगे, विक्रय मूल्य। लाभ कितना निकला हमारा 15, तो 15 बट्टे में आपका सेलिंग प्राइस कितना है, कितने मतलब वस्तुएं बेच रहा है, तो 25 वस्तुएं बेच रहा है, तो बट्टे में आपका क्या हो जाएगा 25। यहाँ गलती से विक्रय मूल्य मत लिख दीजिएगा 40, वरना आपका गलत हो जाएगा। तो पंद्रह बट्टा पच्चीस गुणा में आपका 100 हो जाएगा, 25 से कम 25 हो गया, 25 चक्को 100, और 15 गुणा 4 कर देंगे तो आपका कितना आएगा, 15 चक्को 60। यहाँ क्या हो जाएगा आपका 60% लाभ। कितना निकला यहाँ, 60% लाभ। लाभ परसेंट कितना निकला आपका 60%, तो 60% इसका सही आंसर हो जाएगा, लाभ परसेंट 60 रुपये। ठीक, तो ये दो क्वेश्चन थे, आपको समझ में आए होंगे। अगला देखते हैं हम टाइप थर्ड। टाइप थर्ड में हम क्या देखेंगे, जब ए रुपए में बी वस्तु खरीद कर बी रुपए में ए वस्तु बेची जाए, ए रुपए में बी वस्तु खरीद कर बी रुपए में ए वस्तु बेची जाए। ठीक, उदाहरण देखते हैं। मतलब आपका क्या बोल रहा है कि एक वस्तु को जितने रुपए में खरीद रहा है बी वस्तु को उतने बी वस्तु को ए रुपए में खरीद रहा है और बी रुपए में ए वस्तु को खरीद रहा है। ऐसे टाइप के जब प्रश्न आपके पास हो, जैसे देखिए यहाँ प्रश्न आपका दिया हुआ है, ठीक, क्या प्रश्न है, एक दुकानदार किसी वस्तु को दस रुपए में आठ के दर से खरीदता है एवं आठ रुपए आठ में दस की दर से बेचता है, तो दुकानदार का लाभ या हानि परसेंट क्या होगा। मतलब क्या है यहाँ कि आपका आठ वस्तुओं को दस रुपया में बेच रहा है, ठीक, मतलब खरीद रहा है। यहाँ क्या बोल रहा है आपका, देखिए आठ वस्तुओं को दस रुपया में खरीद रहा है, आठ वस्तु को दस रुपया में खरीद रहा है और यहाँ आपको दस वस्तु को आठ रुपया में बेच रहा है। क्या कर रहा है, दस वस्तु को आठ रुपया में बेच रहा है, मतलब ए ए रुपये में खरीदा बी वस्तुओं को और फिर आपका बी रुपए में बेचा ए वस्तुओं को, जस्ट उल्टा है, ठीक ना। तो ऐसे टाइप के जब भी प्रश्न हो तो आपको कैसे करना है, आपको मात्रा और मात्रा करना है। पहले वस्तु दूसरे का दाम, क्या पहले वस, पहली वस्तु दूसरे का दाम, क्या करना है, पहली वस्तु दूसरे का दाम, ठीक, आपको करना है पहली वस्तु दूसरे का दाम, ठीक ना। तो देखिए यहाँ पहली वस्तु कितनी है, आठ वस्तु कितनी है पहले में, आठ वस्तु, तो पहले में पहली वस्तु दूसरे का दाम, दूसरे का दाम कितना है, आठ रुपया, तो आठ गुणा आठ कर दीजिए, ठीक। क्या किए यहाँ देखिए एक बार और फिर से सुन लीजिए क्या किए हम, हमने किया पहली वस्तु दूसरे का दाम, ठीक ना, पहली वस्तु कितनी है, आठ वस्तु, तो पहली वस्तु दूसरे का दाम कर लिए, पहली वस्तु दूसरे का दाम माइनस में अब जो भी बचा उसको कर दीजिए, मतलब माइनस में यहाँ क्या बचा आपका दस वस्तु बचा और दस रुपया बचा, तो इसको दस गुणा दस माइनस में कर दीजिए, ठीक। क्या करना है शुरू में, पहली वस्तु दूसरे का दाम, पहली वस्तु दूसरे का दाम माइनस में आपका हो जाएगा जो बचेगा, और नीचे में आपका हो जाएगा जो यहाँ बचा हुआ है उसी को गुणा में आपको नीचे लिख देना है। क्या करना है, नीचवा को लिख देना है। अब आपको क्या निकालना है, लाभ या हानि परसेंट निकालना है, तो परसेंट के लिए यहाँ सौ से गुणा करना है, परसेंट के लिए आपको सौ से गुणा करना है, फिर यहाँ आपको परसेंट वा को लिख देना है। अब क्या हो जाएगा, ये आपका सौ से सौ आपका कैंसिल, ऊपर नीचे यहाँ आपका क्या हो जाएगा आठ अठैया चौंसठ, माइनस में आपका हो जाएगा दस दहम सौ, तो सौ में चौंसठ गया आपका माइनस छत्तीस, कितना हो जाएगा माइनस छत्तीस परसेंट। माइनस मतलब आपका हानि, क्या हुआ माइनस मतलब हानि, यही आपका प्लस आया होता तो आपका क्या होता लाभ, तो माइनस आया मतलब हानि, कितने परसेंट हानि, तो छत्तीस परसेंट हानि, कितना हानि छत्तीस परसेंट हानि, तो इसका हानि परसेंट होगा, लाभ या हानि परसेंट में हानि होगा, और कितने परसेंट का हानि होगा तो छत्तीस परसेंट का हानि होगा। तो कैसे करेंगे, पहले वस्तु गुणा दूसरे का दाम, पहले वस्तु गुणा दूसरे का दाम, माइनस में जो भी बचा उसको गुणा में कर दीजिए और जो बचे उसको बट्टे में गुणा कर दीजिए, ठीक, और परसेंट के लिए सौ से गुणा, ठीक। तो ऐसे आपको प्रश्नों को हल करना है।
इस, इसी टाइप की अगला प्रश्न देखते हैं, आपको समझ नहीं आया होगा तो अच्छे से समझ आ जाएगा। देखिए क्या बोल रहा है, यदि मैं रुपए दस के ग्यारह की दर से कुछ वस्तुएं खरीद कर उन्हें रुपए ग्यारह के दस की दर से बेचता हूँ, ठीक ना, या बेचता है तो लाभ परसेंट क्या होगा, मतलब लाभ परसेंट होता है, ठीक ना। ये पूछ रहा है आपके पास, ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको कराए जा रहे हैं ऐसे प्रश्न, ठीक। जैसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं वैसे ही टाइप के प्रश्न आपको कराए जा रहे हैं। तो क्या बोल रहा है यहाँ आपका, दस रुपया में ग्यारह वस्तु, क्या दस रुपया में ग्यारह वस्तु, यहाँ आपका ग्यारह रुपया में दस वस्तु, आपको निकालना है लाभ परसेंट। तो ऐसे प्रश्नों को क्या हल करना है, अभी मैं आपको बोला था पहले का वस्तु दूसरे का दाम, पहले का वस्तु दूसरे का दाम, मतलब पहले का वस्तु कितना है ग्यारह वस्तु, दूसरे का दाम कितना है ग्यारह रुपया, तो पहले का वस्तु गुणा दूसरे का दाम कर लिए, पहले का वस्तु गुणा दूसरे का दाम। अब करना है यहाँ माइनस, जो बचा उनको गुणा कर दीजिए, तो यहाँ आपका दस बचा और ऊपर में भी दस बचा, तो दस गुणा दस कर लीजिए। बट्टा में आपका यही करना है, जो आपको माइनस में किए हैं बचा हुआ को उसी को कर देना है, गुणा में आपको सौ करना है परसेंट में लाने के लिए, काहे के लिए, परसेंट में लाने के लिए सौ से गुणा। अब ये सौ के दो जीरो कैंसिल, नीचे के दो जीरो कैंसिल, आपके ग्यारह ग्यारह में आपका एक सौ इक्कीस हो गया और दस दहम आपके सौ हो गए, कितने हो गए ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस, दस दहम सौ, एक सौ इक्कीस में सौ हटा दिए तो आपका इक्कीस बचा, इक्कीस परसेंट आपका निकल गया। यहाँ देखिए आपका क्या आया, माइनस नहीं आया, मतलब आपका क्या आया, प्लस आया, प्लस आया मतलब प्लस का मतलब लाभ, माइनस का मतलब हानि, प्लस का मतलब लाभ, माइनस का मतलब हानि, मतलब आपको 21 परसेंट का लाभ हुआ। कितने का लाभ हुआ, 21 परसेंट। क्या पूछा है, लाभ परसेंट, तो लाभ परसेंट कितना निकला, 21 परसेंट, तो 21 परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। कितना होगा, 21 परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों को आपको कैसे हल करना है, आपको करना है पहले का दाम गुणा दूसरे का, मतलब पहले का वस्तु, पहली वस्तु गुणा दूसरे का दाम, क्या पहली वस्तु गुणा दूसरे का दाम, माइनस में जो बचा उसको गुणा में और बट्टे में जो बचा उसको कर दीजिए, गुणा में आप सौ कर दीजिए परसेंट के लिए, बस आपका निकल जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों में आपको ऐसे करना है, ठीक। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अब हम टाइप फोर की चर्चा करते हैं। देखिए तीन टाइप हमने देख लिया, अब टाइप फोर की चर्चा करते हैं। टाइप फोर देखिए आपका किस टाइप से है। टाइप फोर है आपका, चीनी के कीमत में 10 परसेंट की कमी हो जाने पर दो सौ सत्तर रुपये में पाँच किलो चीनी ज़्यादा खरीद पा, पाता है। हाँ ठीक ना, या फिर खरीदा जाता है बोल सकते हो, कुछ भी पता नहीं होगा यहाँ, पाता होगा, ठीक पाता है। चीनी की मूल कीमत और नई कीमत में अंतर ज्ञात कीजिए। क्या बोल रहा है, मान लीजिए आप दुकानवा में गए, क्या करने गए, चीनी की कीमत में दस परसेंट अभी क्या हो गया है, कमी हो गया है। क्या बोल रहा है, दस परसेंट कमी हो गया है चीनी के रेट में, ठीक, मतलब पहले से दस परसेंट कम हो गया है चीनी का रेट।
और आप पहले दो सौ सत्तर रुपया लेके चीनी लेने जाते थे, आज भी दो सौ सत्तर रुपये लेके चीनी लेने जाते हैं, लेकिन पाँच किलो ज़्यादा चीनी मिल जाता है आपको। क्यों पाँच किलो ज़्यादा चीनी मिल जाता है? क्योंकि दस परसेंट कम हो गया है रेट। रेटवा कम होगा तो चीनिया तो ज़्यादा न मिलेगा, ठीक ना। तो चीनी आपका ज़्यादा मिल रहा है क्योंकि रेट कम हो गया है। तो उसी की आपकी चीनी की मूल कीमत, मूल कीमत मतलब पहले वाली कीमत और नई कीमत, नई कीमत मतलब नया कीमत में अंतर ज्ञात कीजिए। तो देखिए कैसे हल करेंगे चुटकियों में ऐसे सवालों को, देखिए आप कैसे हल करेंगे। क्या बोल रहा है, कमी कितना हो रहा है, दस परसेंट। यही आपका होल नंबर अभी यूज होगा। देखिए जो मैं ऊपर में आपको पूर्ण संख्या में ज्ञात करना बताया था वहाँ ये यूज होगा आपका। देखिए कैसे करना है। नई कीमत निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले हम नई कीमत निकाल लेते हैं, फिर पुरानी कीमत निकाल लेंगे, फिर उन दोनों का को घटा देंगे, फिर आपका अंतर आ जाएगा। तो नई कीमत कैसे निकालेंगे, कितने रुपया लेके गए, दो सौ सत्तर रुपया लेके गए, तो दो सौ सत्तर को यहाँ लिख देते हैं, ठीक। उसके बाद क्या हो रहा है, यहाँ दस परसेंट कमी हो रहा है। कितना कमी हो रहा है, दस परसेंट। तो यहाँ में आपको करना है दस, जितना भी कमी हो रहा है उसको आपको ऊपर में लिख लेना है परसेंट के रूप में दस परसेंट, ठीक, दस परसेंट। और बट्टे में आपको करना है जितना ज़्यादा मिल रहा है या फिर जितना कम मिल रहा है। मान लीजिए यहाँ लाभ होता तो यहाँ कम चीनी, मतलब यहाँ वृद्धि होता तो यहाँ कम चीनी मिलता, ठीक ना। तो कितना ज़्यादा चीनी मिल रहा है, पाँच चीनी मिल रहा है, तो बट्टे में हम पाँच कर दीजिए, ठीक। एक क्या निकाल रहे हैं हम, नया कीमत। क्या निकाल रहे हैं, नया कीमत, मतलब आपका सेलिंग प्राइस निकाल रहे हैं, नया कीमत, सॉरी सेलिंग प्राइस नहीं बोलेंगे इसको, नई कीमत बोलेंगे, ठीक। तो यहाँ देखिए आपका दस परसेंट, दस परसेंट को क्या लिखा जाता है, परसेंट को काटेंगे तो बटुआ में क्या लिखेंगे, सौ लिखेंगे। परसेंट को काटा जाता है तो बट्टे में सौ लिखा जाता है। प्रतिशत का अलग से मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के प्लेलिस्ट में, मैथ के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हो। तो परसेंट को हटाएंगे तो बट्टे में सौ का गुणा करेंगे। अब इसको काट लीजिए, आपका जीरो से जीरो कैंसिल है, जीरो से जीरो कैंसिल, ठीक। उसके बाद आपका सत्ताईस से कम सत्ताईस और पाँच से कम पाँच, कितना आ गया यहाँ आपका सत्ताईस बट्टा पाँच। सत्ताईस बट्टा पाँच, इसी को यदि आप काटेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच पच्चे पच्चीस, उसके बाद दशमलव पाँच चक्को बीस, मतलब पाँच दशमलव चार आ जाएगा। इसको जीरो लिख सकते हो आप, पाँच दशमलव चार जीरो, मतलब पाँच रुपया चालीस पैसा एक किलो शक्कर का मूल्य है। क्या है, पाँच रुपया चालीस पैसा एक किलो शक्कर का नया कीमत में मूल्य है। जब कीमत घट गया है तो पाँच रुपया चालीस पैसा एक किलो शक्कर का मूल्य है। अब हम निकाल लेते हैं पुराना मूल्य। तो पुराना मूल्य कैसे निकलेगा, तो यहाँ देखिए पुराना मूल्य कैसे निकलेगा।
हम इसको पाँच दशमलव चार जीरो भी लिख सकते हैं या सत्ताईस बट्टा पाँच भी लिख सकते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे सत्ताईस बट्टा पाँच, क्या लिखेंगे सत्ताईस बट्टा पाँच, क्योंकि हमको काटना पीटना पड़ेगा अभी ना, इसलिए हम लिख रहे हैं सत्ताईस बट्टा पाँच को। अब मूल कीमत मतलब पुराना मूल्य को कैसे निकालेंगे, तो देखिए यहाँ आपका क्या हो रहा है दस परसेंट कमी, क्या हो रहा है दस परसेंट कमी। इसी दस परसेंट को आप होल नंबर में बदल दीजिए तो दस बट्टा सौ हो जाएगा। दस बट्टा सौ को काटेंगे तो दस से कम दस, दस दाम सौ, क्या हो जाएगा आपका दस बट्टा सौ को जब भी हम काटेंगे तो क्या होगा आपका एक बट्टा में दस, क्या होगा एक बट्टा में दस। तो इसका होल नंबर दस परसेंट का होल नंबर क्या हो गया एक बट्टा दस हो गया। अब होल नंबर को हम क्या करेंगे, यहाँ क्या हो रहा है आपका कमी, कमी मतलब हानि हो रहा है। क्या हो रहा है, मैंने बताया था आपको हानि करने के लिए क्या करना है, दस में एक को घटा देना है, ठीक। मतलब आपका कितना हो जाएगा दस माइनस एक बट्टा में आपका दस, मतलब आपका हो जाएगा नौ बट्टा दस। कितना हो जाएगा नौ बट्टा दस होगा। यहाँ मैंने आपको वहाँ होल नंबर में बताया था कि आपको जब भी हानि यहाँ दिया है दस परसेंट कमी, तो आपको क्या करना है नीचे वाले से ऊपर वाले को घटा देना है। तो यहीं इसका यूज होगा आपका, दस में घटा देंगे नौ, नौ बट्टा दस, क्या आ गया आपका नौ बट्टा दस। यहाँ आया, क्या आया ये आपका हानि परसेंट आया, क्या आया हानि परसेंट आया। अब देखिए हम नई कीमत कैसे निकालेंगे, तो हमको क्या निकालना है पुरानी कीमत से नई कीमत निकालना है। क्या निकालना है पुरानी कीमत से नई कीमत निकालना है, मतलब हमको पीछे से वापस आना है। क्या करना है मतलब वापस से पीछे आना है। तो पीछे आने के लिए इसको उल्टा लिखेंगे, नौ बट्टा दस है इसको उल्टा लिखेंगे तो क्या लिखेंगे आपका दस बट्टा नौ। अब मैं इसको मिटा देता हूँ आपको अच्छे से, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ कितना आया था पुराना कीमत आपका सत्ताईस बट्टा पाँच, सत्ताईस बट्टा पाँच आया था, ठीक। अभी हम इसको निकाले दस परसेंट कमी तो आपका कितना आ गया नौ बट्टा दस आया, हानि परसेंट नौ बट्टा दस के रूप में आया। तो इसको हम क्या कर रहे हैं अभी नई कीमत से पुरानी कीमत में आ रहे हैं, मतलब वापस पीछे आ रहे हैं, पीछे आ रहे हैं तो नीचे को ऊपर लिखेंगे, ऊपर को नीचे, और यहाँ गुणा कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा दस बट्टा नौ हो जाएगा। दस बट्टा नौ होगा, नौ एकम नौ, नौ तिया सत्ताईस आपका हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना में दस हो जाएगा, तीन गुणा दो कर देंगे यहाँ कितना हो जाएगा छः, ठीक। तो ये क्या हो गया आपका नई कीमत, नई कीमत कितना रुप, मतलब पुरानी कीमत, पुरानी कीमत कितने रुपया है एक एक किलो शक्कर का छः रुपया। पुरानी कीमत कितना था एक किलो शक्कर का छः रुपया था। नया कीमत कितना निकला पाँच रुपया चालीस पैसा निकला था, ठीक। अभी मिटा देता हूँ। अब आपका नया कीमत कितना था छः रुपया, मतलब पुराना कीमत छः रुपया था, नया कीमत कितना निकला था पाँच दशमलव चालीस रुपया निकला था, ठीक। तो कितना अंतर है पुराना कीमत और नया कीमत में, तो इसको छः रुपया में पाँच दशमलव चालीस पैसा, पाँच रुपया चालीस पैसा घटा दोगे तो कितने रुपया आएगा आपका साठ पैसा आएगा। कितना आएगा साठ पैसे।
तो साठ पैसे की अंतर है इन दोनों में, कितने का अंतर है, मूल कीमत व नई कीमत में साठ पैसे का अंतर है। तो आपके पास जरूरी नहीं है अंतर पूछेगा, आपके पास पूछेगा पुरानी कीमत कितनी है या फिर नई कीमत कितनी है, तो वही निकाल के आपको छोड़ देना है। अंतर पूछेगा तो ऐसे निकालना है आपको, साठ पैसे की अंतर है। तो ये ऐसे टाइप के प्रश्नों को ऐसे आपको हल करना है। इसके दूसरे टाइप के मतलब इसी का दूसरा प्रश्न हम देखते हैं तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा यदि आपको नहीं आया होगा तो। तो देखिए कैसे हल करना है। अगला क्या है, कुछ पुस्तकों के मूल्य में 40% वृद्धि हो जाने पर मुझे चौरासी रुपये में पहले से आठ पुस्तकें कब नहीं, यहाँ कम होगा, ठीक ना, यहाँ क्या हो जाएगा आपका कम होगा, ठीक, यहाँ आपका कम हो जाएगा, ठीक, कम कम मिले तद अनुसार प्रत्येक पुस्तक का आरंभिक मूल्य ज्ञात कीजिए। यहाँ क्या बोल रहा है समझिए, यहाँ क्या बोल रहा है, देखिए आपका थोड़ा सा बड़ा यहाँ दिखा देते हैं। तो यहाँ आपका बोल रहा है कुछ पुस्तकों के मूल्य में 40% की वृद्धि हो गई। क्या हो गई, 40% बढ़ गया मूल्य। पिछले में क्या था 40, आपका पिछले में 10% कम हो रहा था, यहाँ 40% बढ़ गया और मुझे चौरासी रुपये में लेकर जाता था, ठीक ना। तो अब आठ पुस्तकें कम मिल रही है, जाहिर सी बात है आपका किताब का रेट बढ़ गया, मान लीजिए चालीस रुपया था तो अस्सी रुपये हो गया, तो कम ही ना पुस्तक मिलेगा अब हमको। तो यहाँ रेटवा बढ़ गया, तो हम पहले भी चौरासी रुपया लेके जाते थे तो आठ पुस्तक ज़्यादा लाते थे, अब हम आठ पुस्तक कम ला रहे हैं, चौरासी रुपया लेके जा रहे हैं, आठ पुस्तक कम ला रहे हैं, ठीक ना। तो पुस्तक का आरंभिक मूल्य ज्ञात करना है। आरंभिक मूल्य मतलब शुरुआत में कितना मूल्य था पुस्तक का, 40% वृद्धि हुआ हो तो नया मूल्य हो गया ना, 40% वृद्धि नहीं हुआ था तब कितना मूल्य था पुस्तक का, इसको हमको ज्ञात करना है। तो इसको ज्ञात करने से पहले हमको क्या ज्ञात करना पड़ेगा, पुराना मतलब आपका जो मूल्य वृद्धि हो चुका है वो नया मूल्य हमको ज्ञात करना पड़ेगा, जैसे हमने पहले किया था। तो नया मूल्य कैसे ज्ञात होगा, तो नया मूल्य के लिए जितना रुपया लेकर जा रहे थे उसको ऊपर में लिखेंगे, गुणा में आपका जितना वृद्धि या कमी हो रहा है उसको लिखेंगे। बताया था वृद्धि या कमी को लिखेंगे गुणा में, तो वृद्धि कितना हो रहा है चालीस परसेंट हो रहा है, तो चालीस परसेंट को लिख देंगे गुणा में। बट्टे में यहाँ लिखेंगे कितने पुस्तकें कम या ज़्यादा मिल रहा है, वस्तुओं कम या ज़्यादा कितना मिल रहा है, आठ पुस्तकें कम मिल रही है तो आठ को बट्टे में लिख देंगे, ठीक। अब परसेंट को हटाएंगे यहाँ से तो गुणा में आपका सौ हो जाएगा, परसेंट को हटाएंगे गुणा में आपका सौ हो जाएगा, ठीक। अब इसको काट लीजिए तो जीरो से जीरो कैंसिल आपका हो गया, चार एक कम चार, चार दूना आठ हो गया आपका, ठीक, चार दूना आठ हो गया। यहाँ दो एक कम दो और आपका बयालीस दूना चौरासी हो गया, कितना हो गया बयालीस दूना चौरासी। अब दस से इसको भाग दोगे तो कितना आ जाएगा आपका बयालीस बट्टा दस आया, ठीक ना। यहाँ कितना आया बयालीस बट्टा दस, इसको यदि आप भाग दोगे तो चार दशमलव दो भी आ जाएगा, या फिर आप भाग नहीं दोगे तो इससे भी डायरेक्ट हल करेंगे, क्योंकि अपने को निकालना है अभी आरंभिक मूल्य। ये तो हमारा निकला नया कीमत। क्या निकला? नया कीमत निकल गया। अब हमको निकालना है पुराना कीमत। तो पुराना कीमत कैसे निकालते हैं, यहाँ होल नंबर में इसको चेंज करते हैं वृद्धि को। तो इसको अब मैं मिटा देता हूँ और यहाँ आपको लिख देता हूँ नया कीमत कितना निकला आपका, बयालीस बट्टा दस। बयालीस बट्टा दस रुपया नया कीमत निकल गया। कितने का? एक पुस्तक का रेट निकल रहा है नया कीमत, जब वृद्धि हो गया है तो इतना है। अब हम पुराना कीमत देख लेते हैं कितना है। तो पुराना कीमत कितना, चालीस परसेंट वृद्धि हो रहा है। चालीस परसेंट वृद्धि का मतलब आपका होल नंबर में चेंज करेंगे तो आपका चालीस बट्टा सौ होता है। चालीस बट्टा सौ मतलब जीरो से जीरो कैंसिल आपका, दो दूना चार, पाँच दूना दस, मतलब आपका दो बट्टा पाँच है। कितना है? दो बट्टा पाँच इसका होल नंबर है, पूर्ण संख्या। अब यहाँ क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, वृद्धि हो रहा है मतलब लाभ हो रहा है। जब भी लाभ होता है तो नीचे में ऊपर वाले को जोड़ देते हैं। क्या करते हैं लाभ के लिए, नीचे में ऊपर वाले को जोड़ देते हैं। तो पाँच में दो को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा आपका, सात बट्टा पाँच हो जाएगा। कितना होगा, सात बट्टा पाँच, क्योंकि पाँच और दो सात हो जाएगा तो सात बट्टा पाँच हो जाएगा। अब क्या कर रहे हैं हम, नए मूल्य से पुराने मूल्य की ओर आ रहे हैं, मतलब आगे से पीछे आ रहे हैं। क्या कर रहे हैं, सेलिंग प्राइस से, ठीक ना, मतलब आगे से क्या कर रहे हैं, पीछे आ रहे हैं। तो जब भी पीछे आएंगे तो नीचे को ऊपर लिखेंगे, ऊपर को नीचे लिखेंगे। तो यहाँ सात बट्टा पाँच को क्या लिखेंगे गुणा के रूप में, पाँच बट्टा सात लिखेंगे। यहाँ समझिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, हम क्यों लिख रहे हैं उल्टा, क्योंकि हम आगे से पीछे आ रहे हैं। क्या कर रहे हैं, आगे से पीछे आ रहे हैं, क्योंकि हम देखिए नया कीमत अपने को पता चल गया, नया कीमत बयालीस बट्टा दस। अब हमको पुराना कीमत ज्ञात करना है ना, तो जब भी आगे से पीछे आएंगे तो उल्टा लिखेंगे, सात बट्टा पाँच को पाँच बट्टा सात लिखते हैं, ठीक। तो यहाँ काट दीजिए, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस, सात एकम सात, सात छंग बयालीस, कितना आ गया आपका छः बट्टा दो, दो एक कम दो, दो तिया छः, कितना आ गया आपका तीन रुपया। कितना आया, तीन रुपया। तो तीन रुपया क्या हो गया, पुस्तक का आरंभिक मूल्य हो गया। एक पुस्तक का आरंभिक मूल्य कितना हो गया, तीन रुपया। तो एक पुस्तक का आरंभिक मूल्य कितना हुआ आपका, शुरुआती मूल्य तीन रुपये, ठीक। तो तीन रुपये इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ऐसे आपको प्रश्नों को हल करना है और समझना है, ठीक। दो प्रश्न हम इस टाइप के देख चुके। अब हम देखते हैं टाइप फाइव के प्रश्न। टाइप फाइव के आपके प्रश्न हैं, यहाँ देख सकते हैं, ठीक है ना। टाइप फाइव के प्रश्नों को कैसे हल करना है आप देखते हैं। चार टाइप देख लिए हमने, चारों टाइप को आपको मात्र एक एक बार समझना है अच्छे से। यदि आपने समझ लिया तो आप लाभ हानि के मास्टर बन जाओगे, दूसरा आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक। देखिए अब हमारा क्या है आपका अगला टाइप, आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है आपका, एक वस्तु को छियानवे रुपये छियानवे में बेचा गया, यदि उस पर प्राप्त लाभ का प्रतिशत संख्या में संख्या में उसके लागत मूल्य के बराबर है तो उस वस्तु का लागत मूल्य क्या है। क्या निकालना है, लागत मूल्य। लागत मूल्य मतलब उसका क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब आपका कितना में खरीदा गया है ये निकालना है। और बेचा कितने में जाता है, छियानवे रुपया में। कितना में बेचा जाता है, छियानवे रुपया में बेचा जाता है, मतलब उसका सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस कितना है, छियानवे रुपये है।
और क्या बोल रहा है, लाभ का परसेंट और लागत मूल्य बराबर है, मतलब जितना परसेंट लाभ हो रहा है उतने परसेंट में उतने रुपया में वो खरीदा जा रहा है। मान लीजिए यहाँ लाभ परसेंट साठ परसेंट है तो ये साठ रुपया में खरीदा जा रहा है। कि कितने में खरीदा जा रहा है, साठ रुपया में। यदि लाभ परसेंट पचास परसेंट है तो ये पचास रुपया में खरीदा जा रहा है। ये यहाँ बता रहा है, कहने का मतलब ये है इस क्वेश्चनवा का कि छियानवे रुपया में बेचा जाता है और लाभ का प्रतिशत और लागत मूल्य के बराबर है। क्या है, लाभ का प्रतिशत संख्या में लागत मूल्य के बराबर है, मतलब साठ पर आपका पचास परसेंट लाभ मिलेगा तो पचास रुपया में खरीदा जाएगा। ये बोल रहा है दोनों बराबर हैं। तो जब भी ऐसे टाइप के आपके प्रश्न आए कि लाभ का परसेंट बराबर हो, लागत मूल्य का परसेंट बराबर हो, या लाभ का परसेंट बराबर हो, क्रय मूल्य बराबर हो और विक्रय मूल्य दिया हुआ हो, तो इसको आपको क्या करना है, छियानवे को ऐसे दो गुणनखंडों में बांट लेना है कि उसका अंतर दस आए। किस में बांटना है, छियानवे को ऐसे दो गुणनखंडों में बांट लेना है कि उसका अंतर दस आए, मतलब उन संख्याओं को घटाएं तो दस आए। तो कितने में आएगा, छियानवे का दो गुणनखंड सोलह छंग छियानवे, क्या हो जाएगा, सोलह छंग छियानवे। अब देखिए आप सोलह में जब छः को घटाएंगे तो आपका दस आएगा कि नहीं आएगा ना, सोलह में छः को घटाएंगे तो दस आएगा। तो ये यहाँ जो भी संख्या रहे उसको ऐसे दो गुणनखंडों में बांट लेना है कि उसका अंतर दस आए। और यहाँ ऐसे ही टाइप के यहाँ विक्रय मूल्य रहेगा आपका, जिसका गुणनखंड ऐसे में बढ़ जाएगा, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आते हैं, ऐसे में आते हैं तो उनका गुणनखंड बढ़ ही जाएगा। फिर यहाँ जो आपका छोटका संख्या होगा उसमें दस का गुणा कर देना है आपको, मतलब छः गुणा दस कर देना है, कितना आ गया साठ। छः गुणा दस करेंगे कितना आएगा साठ, तो इसका लागत मूल्य आपका साठ रुपया हो जाएगा, या फिर साठ परसेंट इसमें लाभ मिलेगा। तो परसेंट लाभ पूछेगा, लाभ परसेंट, तब भी आपका साठ परसेंट आंसर हो जाएगा। रुपया पूछा लागत मूल्य कितना है तो साठ रुपया इसका लागत मूल्य है, तो आंसर आपका हो जाएगा साठ रुपये। तो आपको क्या करना है, दो ऐसे भागों में बांट लेना है जिसका अंतर दस आए। अब हम देख लेते हैं इसी टाइप का दूसरा प्रश्न, फिर आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक, तो देखिए हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा है आपका एक वस्तु का विक्रय मूल्य उनचालीस रुपया है। क्या बोल दिया, विक्रय मूल्य, बेचा गया मूल्य उनचालीस रुपया है। यदि उसका लागत मूल्य संख्यात्मक रूप से उसके लाभ परसेंट के बराबर है तो उसका लागत मूल्य क्या है। यहाँ भी बोल दिया आपका लागत मूल्य कितना है, संख्यात्मक रूप से लाभ परसेंट के बराबर। तो यही है आपका, जब भी लाभ परसेंट और लागत मूल्य बराबर हो तो आपको विक्रय मूल्य या जो भी हो उसको दो गुणनखंडों में बांट लेना है, अंतर दस आए। तो कैसे बांटेंगे देखिए, आपका गुणनखंडों में बांटने आपको नहीं आता होगा तो सिंपल से देखिएगा, ग्यारह का गुणा एक बार कीजिएगा, बारह का गुणा दो बार कीजिएगा, तेरह का गुणा तीन बार कीजिएगा, ऐसे चौदह का गुणा चार बार, पंद्रह का गुणा पाँच बार, सोलह का गुणा छः बार, सत्रह का गुणा सात बार, अठारह का गुणा आठ बार, ऐसे आप करके देख लीजिएगा कि ये संख्या किस में आता है, फिर आप जान जाएंगे इसमें अंतर दस ही आता है आपका। तो उनचालीस कितने में आता है, तो तेरह गुणा तीन करेंगे, तेरह तिया उनचालीस आता है आपका, तो ये एक तेरह हो जाएगा, एक तीन हो जाएगा, तेरह तिया उनचालीस। अब छोटका संख्या जो है उसमें आपको दस का गुणवा को कर देना है, मतलब छोटा संख्या जो भी है आपका, छोटा संख्या क्या है तीन है, उसमें आपको दस का गुणा कर देना है। जो भी छोटा संख्या हो तो तीन गुणा दस कर दिए, कितना आ गया आपका तीस आ गया। तो तीस रुपया यहाँ इसका लागत मूल्य हो गया, या फिर तीस परसेंट इसमें आपको लाभ मिल गया। कितना इसका आंसर हो गया, तीस रुपया। लागत मूल्य पूछा है ना यहाँ, देखिए क्या पूछा है, लागत मूल्य, तो लागत मूल्य कितना हो गया इसका तीस रुपये, कितना हो गया तीस रुपये, तो तीस रुपये आपका आंसर हो जाएगा। परसेंटवा पूछेगा यहाँ तो तीस परसेंट हो जाएगा। तो ऐसे आपको प्रश्नों को हल करना है, इस टाइप के प्रश्नों को और समझना है। ठीक, अब हम देखते हैं टाइप सिक्स के प्रश्न। टाइम ज़्यादा हो रहा है इसलिए थोड़ा स्पीड करते हैं। टाइम टाइप सिक्स का प्रश्न आपका क्या बोला है, देखिए टाइप सिक्स में कैसे प्रश्न आएंगे और इस प्रश्न को कैसे हल करना है। क्या बोला है, यदि एक व्यक्ति अपनी कलाई घड़ी सात सौ बीस रुपये में बेचे तो उसे पच्चीस परसेंट की हानि होगी। यहाँ हा नहीं होगा, हा के बाद हानि होगी, ठीक ना, यहाँ आपका गलत लिखा है, हानि होगी, प्रिंट मिस्टेक है, ठीक ना। तदनुसार उस उसे पच्चीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए कलाई घड़ी कितने में बेचनी चाहिए। ठीक, मतलब आपका क्या बोल रहा है, सिंपल सा प्रश्न है, कोई इसमें टाइप वाइप नहीं है आपका। देखिए आप एक व्यक्ति का कलाई घड़ी, मतलब आपका एक घड़ी है, उसको सात सौ बीस रुपया में यदि आप बेचते हैं तो आपको पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है। क्या हो रही है, सात सौ बीस रुपया में बेच रहे हैं तो पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है। अब यदि उसी को पच्चीस परसेंट लाभ प्राप्त करना है आपको, क्या करना है, उसमें पच्चीस परसेंट आपको लाभ प्राप्त करना है, तो आप कितने में बेचेंगे उसको, तो कितने में बेचेंगे इसी को निकालना है। तो शुरू से हम क्वेश्चनवा को देखते हैं, हल करते हैं। कलाई की घड़ी का मूल्य कितना है, सात सौ बीस रुपया, तो सात सौ बीस रुपया लिख लेते हैं यहाँ, सॉरी यहाँ क्या लिखेंगे, सात सौ बीस रुपये हो गया आपका। इसमें क्या मिल रहा है आपको, पच्चीस परसेंट की हानि हो रहा है जब हम सात सौ बीस रुपया में बेच रहे हैं, मतलब विक्रय मूल्य जब सात सौ बीस रुपये है तो पच्चीस परसेंट की हानि हो रहा है। अब इसी परसेंट को हमको क्या निकालना है, आपको कितने में बेचना है निकालना है, तो परसेंट को हम होल नंबर में चेंज कर लेते हैं। होल नंबर मतलब पूर्णांक संख्या में चेंज, पूर्ण संख्या में चेंज कर लेते हैं। तो पच्चीस को पूर्ण संख्या में कैसे चेंज करेंगे, तो पच्चीस बट्टा सौ हो जाएगा आपका, क्या होगा पच्चीस बट्टा सौ, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चक्को सौ, तो आपका कितना हो जाएगा एक बट्टा चार हो जाएगा। होल नंबर में पच्चीस, यहाँ आप अच्छे से इसको चेंज कर सकते हैं। पच्चीस परसेंट को जब होल नंबर में चेंज करेंगे तो पच्चीस पच्चीस बट्टा सौ लिखेंगे, ये आपका एक बट्टा चार हो जाएगा, काटेंगे तो एक बट्टा चार हो जाएगा। अब यहाँ क्या दिया है आपका, पच्चीस परसेंट शुरू में क्या हो रहा है, हानि हो रहा है, हानि होता है मतलब नीचे से ऊपर वाले को घटा देते हैं, तो चार में एक घटाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा, तीन बट्टा चार हो जाएगा। क्या होगा, चार में एक घटाएंगे तो ऊपर में तीन हो जाएगा, नीचे में बट्टे में चार। तो यहाँ कितना हो गया हानि परसेंट आपका, तीन बट्टा चार हो गया। इसी हानि परसेंट हुआ को हम लिख लेते हैं, क्या करते हैं, हानि परसेंट को हम लिख लेते हैं। ठीक, यहाँ देखिए, यहाँ गुणा करेंगे अब आप किसका, तो यहाँ ध्यान से देखिए क्या निकाल रहे हैं हम, विक्रय मूल्य यहाँ दिया हुआ है सात सौ बीस रुपये, यहाँ मिटा देता हूँ अच्छे से, सात सौ बीस रुपया आपका विक्रय मूल्य है। यहाँ से हमको निकालना है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य निकालेंगे, उसके बाद उसका पच्चीस परसेंट निकाल लेंगे, फिर वो आपका निकल जाएगा कि कितना में बेचना है। तो क्रय मूल्य निकालेंगे मतलब विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य की ओर आ रहे हैं, मतलब सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस की ओर आ रहे हैं। तो जब भी आगे से पीछे की ओर आते हैं तो उसको उल्टा लिखते हैं, तीन बट्टा चार आया था, इसको उल्टा लिखेंगे क्योंकि आगे से पीछे की ओर आ रहे हैं, बेचने वाले रेट से खरीदने वाले रेट की ओर आ रहे हैं, पीछे आ रहे हैं, तो तीन बट्टा चार को उल्टा लिखेंगे मतलब चार बट्टा तीन लिखेंगे। ठीक, अब इसको हम हल करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, इसको हल करेंगे तो आ जाएगा क्रय मूल्य, मतलब घड़ी को खरीदे कितने में थे उसका रेट आ जाएगा। अपने को रेटवा नहीं निकालना है, अपने को क्या निकालना है, उसे 25% लाभ प्राप्त करने के लिए कलाई घड़ी कितने में बेचनी चाहिए। हमको 25% लाभ प्राप्त करना है तो उसे कितना में बेचना पड़ेगा, इसको निकालना है। तो इसको कैसे निकालेंगे, अब देखिए इससे आपका क्या निकलेगा, क्रय मूल्य, इससे क्रय मूल्य निकलेगा। अब इसमें हम गुणा करेंगे किसका, लाभ परसेंट का। लाभ परसेंट को अब होल नंबर में हम चेंज कर लेते हैं, जैसे हानि परसेंट को किए थे तो 25% मतलब क्या हो जाएगा आपका पच्चीस बट्टा सौ, पच्चीस बट्टा सौ मतलब आपका एक बट्टा चार, कितना हो जाएगा इसका होल नंबर एक बट्टा चार होगा। अब ये क्या है, 25% आपका लाभ है, लाभ है मतलब नीचे में ऊपर वाले को जोड़ देंगे, तो चार में एक को जोड़ेंगे तो पाँच बट्टा चार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पाँच बट्टा चार हो जाएगा। समझिएगा वहाँ हानि था तो हम चार में एक को घटा दिए थे, यहाँ लाभ है तो चार में एक को जोड़ देंगे, जोड़ेंगे तो चार और एक पाँच हो जाएगा, पाँच बट्टा चार हो जाएगा। और यहाँ हम क्या निकाल रहे हैं, अब क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य निकाल रहे हैं। ये आपका क्या है, ये पूरा आपका क्रय मूल्य है। क्रय मूल्य से अब हमको क्या निकालना है, पच्चीस परसेंट लाभ निकालना है, उसमें मतलब विक्रय मूल्य को निकालना है। तो विक्रय मूल्य को निकालने के लिए मतलब हम पीछे से आगे जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, पीछे से आगे जा रहे हैं। तो पीछे से आगे जब भी जाएंगे तो हम सेम लिख देंगे, ना तो ऊपर को नीचे करेंगे ना तो नीचे को ऊपर। तो पाँच बट्टा चार यहाँ जो हमारा आया हुआ है उसको अभी यहाँ से यहाँ गुणा कर देते हैं, देखिए आपको ठीक। अब देखिए यहाँ क्या करेंगे, पाँच बट्टा चार का गुणा कर देंगे। क्या करेंगे, पाँच बट्टा चार का गुणा कर देंगे तो आपका सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य निकल जाएगा। अब ये देखिए चार से चार कैंसिल, तीन यहाँ काट देते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन चक्को बारह, तीन सुनम सुन, ये आपका हो गया दो सौ चालीस। अब दो सौ चालीस गुणा पाँच कर देंगे तो चौबीस पंचे कितना होता है एक सौ बीस, एक सौ बीस मतलब बारह सौ रुपया। तो बारह सौ रुपया में जब हम बेचेंगे, इसका मतलब आपका क्या आया कि बारह सौ रुपया में जब बेचेंगे, यहाँ मिटा दिया सॉरी, आपका कितना आया था बारह सौ रुपया, ठीक। तो आप बाइक करके थोड़ा देख सकते हैं अच्छे से। बारह सौ रुपया में बेचेंगे तो उसमें पच्चीस परसेंट लाभ होगा। इसमें क्या होगा, बारह सौ रुपया में बेचेंगे तो पच्चीस परसेंट आपका लाभ होगा। तो बारह सौ रुपया इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, बारह सौ रुपये इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ऐसे आपको इस टाइप के प्रश्नों को हल करना है। अगला हम देख लेते हैं इसी टाइप का दूसरा प्रश्न, आपको ज़्यादा अच्छा से समझ में आएगा। एक वस्तु को इक्कीस हज़ार रुपये में बेचकर एक आदमी, ये आदमी नहीं एक आदमी पाँच परसेंट का लाभ पाता है या पाँच परसेंट लाभ होता है उसको। पंद्रह परसेंट लाभ पाने के लिए वह उसे कितना में बेचेगा? कितना लाभ पाना है? पहले लाभ पा रहा है पाँच परसेंट, अब उसको लाभ पाना है पंद्रह परसेंट। इक्कीस हज़ार में बेच रहा है तो कितना परसेंट लाभ पा रहा है? पाँच परसेंट पा रहा है। अब उसी को पंद्रह परसेंट लाभ पाना है, उसका लालच बढ़ गया, ठीक ना, तो उसको आपको कितने में बेचना पड़ेगा। तो देखिए इस उसी टाइप का आपका प्रश्न है जैसे पिछला प्रश्न देखें तो यहाँ जितना भी दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं। आपका इक्कीस हज़ार दिया हुआ है, इक्कीस हज़ार को यहाँ लिख लेते हैं तीन जीरो। गुणा में आपका ये क्या है आपका सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य से अपने को ज्ञात करना है क्रय मूल्य। शुरू में क्रय मूल्य का पंद्रह परसेंट फिर निकाल लेंगे तो आपका फिर से निकल जाएगा आपका विक्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य ज्ञात करना है किससे, पाँच परसेंट लाभ से। तो पाँच परसेंट लाभ को हम होल नंबर में चेंज कर लेते हैं, मतलब पूर्ण संख्या में चेंज कर लेते हैं। पाँच परसेंट को लिख सकते हैं पाँच बट्टा सौ, पाँच बट्टा सौ को काटेंगे पाँच एकम पाँच, बीस पच्चीस सौ, एक बट्टा बीस हो जाएगा। कितना होगा, एक बट्टा बीस लिखेंगे इसको। अब यहाँ क्या हो रहा है आपका लाभ हो रहा है, लाभ हो रहा है मतलब नीचे से ऊपर वाले को जोड़ देंगे, नीचे से ऊपर वाले को जोड़ेंगे तो बीस में एक जोड़ेंगे तो इक्कीस बट्टा बीस हो जाएगा। क्या होगा, इक्कीस बट्टा बीस होगा। अब यहाँ इक्कीस बट्टा बीस तो होगा, लेकिन हम विक्रय मूल्य से कहाँ आ रहे हैं, बेचने वाला मूल्य है इक्कीस हज़ार। अब हम इक्कीस हज़ार से आ रहे हैं विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य की ओर, मतलब हम आगे से पीछे की ओर आ रहे हैं। जब भी विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य की आए ओर आए, मतलब अब हम आगे से पीछे की ओर आ रहे हैं, तो आगे से पीछे आएंगे तो उल्टा लिखेंगे। क्या करेंगे, उल्टा लिखेंगे, मतलब बीस को ऊपर लिखेंगे, इक्कीस को नीचे लिखेंगे। तो अब हम यहाँ लिख लेते हैं इसके साथ गुणा में, बाकी इधर मैं मिटा देता हूँ आपको, ठीक। ये देखिए कितना निकला हमारा पाँच परसेंट का होल नंबर, तो इक्कीस बट्टा बीस निकला, उसी को हम बीस बट्टा इक्कीस के रूप में लिखेंगे, बीस बट्टा इक्कीस लिखेंगे। उल्टा क्यों लिखे, क्योंकि हम आगे से पीछे आ रहे हैं, ठीक ना, विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य की ओर। अब हम जब इसको हल करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा क्रय मूल्य, लेकिन हमको क्रय मूल्य निकालना नहीं है तो इसको हल नहीं करेंगे, हम ऐसे ही रहने देते हैं, यहाँ फिर से गुणा कर देंगे विक्रय मूल्य निकालने के लिए। अब आपको निकालना है पंद्रह परसेंट लाभ पाने के लिए कितना में बेचेगा, मतलब फिर से विक्रय मूल्य निकालना है, वो भी पंद्रह परसेंट के साथ। कितने के साथ, पंद्रह परसेंट लाभ के साथ। तो पंद्रह परसेंट लाभ को आप होल नंबर मतलब पूर्ण संख्या में चेंज कर दीजिए।
तो पंद्रह परसेंट लाभ को पूर्ण संख्या में चेंज करेंगे तो पंद्रह बट्टा सौ लिखेंगे। पंद्रह बट्टा सौ को यहाँ काट दीजिए तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, बीस पंचे सौ मतलब तीन बट्टा बीस यहाँ लिखेंगे। क्या लिखेंगे, तीन बट्टा बीस लिखेंगे यहाँ। ठीक, अब यहाँ हम क्या कर रहे हैं, क्रय मूल्य से फिर से विक्रय मूल्य की ओर आ रहे हैं। यहाँ तीन बट्टा बीस आ गया, यहाँ लाभ है तो आपका क्या हो जाएगा, बीस में तीन जुड़ जाएगा, मतलब आपका यहाँ क्या हो जाएगा, तेईस बट्टा बीस हो जाएगा। क्योंकि लाभ है, लाभ होता है तो ऊपर नीचे वाले को ऊपर वाले से जोड़ देते हैं तो तेईस बट्टा बीस हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, हम कहाँ आ रहे हैं, क्रय मूल्य से फिर से विक्रय मूल्य की ओर आ रहे हैं, मतलब पीछे से आगे आ रहे हैं। पीछे से आगे आएंगे तो इसको सेम का सेम लिख देंगे, तेईस बट्टा बीस का ही गुणा करेंगे। यदि विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य की ओर आते तो इसका उल्टा कर देते, लेकिन हम क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य की ओर आ जा रहे हैं तो तेईस बट्टा बीस का यहाँ गुणा कर देते हैं। अब इसको मैं मिटा देता हूँ और इसका गुणा कर देता हूँ आपका। ठीक, तेईस बट्टा बीस का क्या करना है, गुणा करना है, तो यहाँ कर देते हैं हम। अब देखिए यहाँ कर देते हैं तेईस बट्टा बीस। अब इसको काट लीजिए, बीस से बीस आपका कैंसिल हो गया। ठीक, इक्कीस एक कम इक्कीस यहाँ हो गया और फिर तीन जीरो उतार दिए तो एक हज़ार हो गया यहाँ हमारा एक हज़ार गुणा में आपका तेईस हो गया, तेईस गुणा एक हज़ार मतलब तेईस हज़ार हो गया आपका। ठीक, काटने में दिक्कत नहीं जाता इसलिए हम इसको काटते नहीं हैं, डायरेक्ट पूरा हल करने के बाद काटते हैं। तो तेईस हज़ार रुपया आपका आ गया। जी हाँ, तेईस हज़ार रुपया में जब ये बेचेगा तो इसको पंद्रह परसेंट लाभ मिलेगा। इक्कीस हज़ार में बेच रहा था, पाँच परसेंट बेच रहा को लाभ मिल रहा था। अभी यदि पंद्रह परसेंट लाभ पाना है तो तेईस हज़ार रुपया में बेचेगा, तो इसको कितना रुपया में बेचेगा, तेईस हज़ार रुपये। तो इसका आंसर हो जाएगा तेईस हज़ार रुपये। क्या हो जाएगा, तेईस हज़ार रुपये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, तो तेईस हज़ार रुपये में बेचेगा। तो इस टाइप के प्रश्नों को ऐसे आपको हल करना है, समझना है, समझाने में बिल्कुल टाइम लगता है, वरना आपको हल करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। अब हम देख लेते हैं अगला टाइप और लास्ट टाइप हमारा सातवां टाइप के प्रश्न को। ये और भी मतलब देखने में एकदम माइंड खराब टाइप का लगता है कैसे हल होगा, लेकिन होते बिल्कुल सरल हैं, बस आपको पढ़ने की ज़रूरत है, एक बार ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। ठीक, इसमें ज़्यादातर बच्चे और कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखिए इसको हम कैसे हल करेंगे। क्या दिया आपका यहाँ, रुपए एक में नौ वस्तुएं बेचकर एक व्यक्ति को चार परसेंट की हानि हुई, तदनुसार चवालीस परसेंट लाभ अर्जित करने के लिए उस व्यक्ति को एक रुपए में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए। क्या बोल दिया आपका, एक रुपया में नौ वस्तुओं को बेच रहा है आपका, एक रुपया में नौ वस्तुओं को बेच रहा है, तब उसको नौ पर चार परसेंट की हानि हो रही है। क्या हो रही है, चार परसेंट की हानि हो रही है। अब उसको चौवालीस परसेंट लाभ प्राप्त करना है। क्या करना है, चौवालीस परसेंट लाभ प्राप्त करना है।
तो उस व्यक्ति को एक रुपये में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए। अब यहाँ समझिए आपका एक रुपया में नौ वस्तुएं बेच रहा था तो उसको चार परसेंट हानि हो रही है। अब उसको एक रुपया में कितना वस्तुएं बेचेगा कि उसको चौवालीस परसेंट लाभ प्राप्त होगा, तो कैसे हल करेंगे, तो ध्यान से देखिए। यहाँ देखिए एक रुपया में नौ वस्तुओं को बेच रहा है, एक रुपये में नौ वस्तुएं, ठीक ना। तो एक वस्तुएं कितने रुपए में बेचेगा, एक बट्टा नौ रुपये में बेच रहा है। मतलब क्या है समझिए इसको। देखिए एक रुपये में नौ वस्तुएं, तो एक वस्तु का मूल्य कितना हो गया आपका, एक वस्तु का मूल्य हो गया एक बट्टा नौ रुपये होगा। एक वस्तु का मूल्य एक बट्टा नौ रुपये, क्योंकि एक रुपया में नौ वस्तु तो एक वस्तु का मूल्य एक बट्टा नौ रुपये। अब मूल्य हमको पता चल गया एक वस्तु का कितना है, एक बट्टा नौ रुपये, एक बट्टा नौ रुपये हमको मूल्य पता चल गया। अब इसमें चार परसेंट की हानि हो रहा है इसको, ठीक। तो इसको भी अब हम होल नंबर में चेंज करते जाते हैं पूर्ण संख्या में। आप पूर्ण संख्या में चेंज करेंगे तो बिल्कुल जल्दी सवालों को हल कर लेंगे, इसलिए मैं आपको बोला हूँ कि पूर्ण संख्या में चेंज करना आना चाहिए आपको। अब हम इसको चार परसेंट को पूर्ण संख्या में चेंज कर लेते हैं। चार परसेंट मतलब चार बट्टा सौ, चार बट्टा सौ मतलब चार एक कम चार और पच्चीस चक्को सौ, तो एक बट्टा पच्चीस हो गया। यहाँ एक बट्टा पच्चीस क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। तो जब भी हानि होता है तो नीचे वाले से ऊपर वाले को घटा देते हैं। नीचे वाले से ऊपर वाले को घटाए तो आपका पच्चीस में एक घटा दिए तो चौबीस हो गया। अब चौबीस बट्टा पच्चीस हो गया। यहाँ क्या हो गया, चौबीस बट्टा पच्चीस। और क्या कहाँ आ रहे हैं हम, बेचने वाले मूल्य से खरीदने वाले मूल्य की ओर आ रहे हैं, क्योंकि हम विक्रय मूल्य यहाँ एक बट्टा नौ रुपया में बेच रहा है, ठीक ना, एक बट्टा नौ रुपया में बेच रहा है तो हम चार परसेंट हानि हो रहा है, तो उसी को हम खरीदने वाले मूल्य की ओर आ रहे हैं बेचने वाले मूल्य से, मतलब आगे से पीछे आ रहे हैं। जब भी आगे से पीछे आएंगे तो इसको आपको चौबीस बट्टा पच्चीस को उल्टा लिखेंगे, तो यहाँ हम उल्टा यहाँ गुणा कर देंगे यहाँ, ठीक। इसको मिटा के अब मैं उल्टा गुणा कर देता हूँ आपको। तो यहाँ एक बट्टा नौ चौबीस बट्टा पच्चीस था तो आपका पच्चीस बट्टा चौबीस हो जाएगा। यहाँ क्या होगा, पच्चीस बट्टा में आपका चौबीस हो जाएगा गुणा। अब यहाँ क्या निकलेगा हमारा, क्रय मूल्य निकलेगा फिर से, जैसे पहले टाइप में निकल रहा था क्रय मूल्य निकलेगा। अब इसमें हमको चौवालीस परसेंट की लाभ प्राप्त करना है। कितना लाभ प्राप्त करना है, एक क्रय मूल्य है आपका, इसमें चौवालीस परसेंट लाभ प्राप्त करना है। तो चौवालीस परसेंट लाभ को फिर से हम पूर्ण संख्या में चेंज चेंज कर लेते हैं, तो चौवालीस बट्टा में आपका सौ हो जाएगा। चौवालीस बट्टा में सौ, इसको काट दीजिए तो आपका ग्यारह चक्को चौवालीस हो जाएगा, पच्चीस चक्को सौ हो जाएगा, तो ग्यारह बट्टा पच्चीस हो जाएगा। इसका क्या होगा, ग्यारह बट्टा पच्चीस, ये हो गया इसका पूर्ण संख्या मतलब होल नंबर। अब यहाँ क्या हो रहा है, लाभ प्राप्त हो रहा है। लाभ हुआ में क्या करते हैं, लाभ में इसको नीचे वाले के ऊपर से जोड़ देते हैं, तो नीचे वाले के ऊपर से जोड़ देते हैं, पच्चीस और ग्यारह को जोड़ देते हैं, आपका छब्बीस छत्तीस हो जाएगा। पच्चीस दस पैंतीस, पैंतीस एक छत्तीस, छत्तीस बट्टा पच्चीस हो जाएगा। क्या होगा, छत्तीस बट्टा पच्चीस होगा ना।
अब छत्तीस बट्टा पच्चीस होगा, ये क्या है हमारा यहाँ जो दिया हुआ है आपका, ये है आपका क्रय मूल्य। यहाँ से हमको चौवालीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के बाद फिर से कितने में बेचना चाहिए उसको निकालना है, मतलब विक्रय मूल्य निकालना है। तो फिर से हम क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य की ओर जा रहे हैं, मतलब पीछे से फिर से आगे जा रहे हैं। तो जब भी पीछे से आगे जाएंगे तो इसको उल्टा नहीं करेंगे, सीधा का सीधा गुणा करेंगे, मतलब छत्तीस बट्टा पच्चीस अब गुणा कर देंगे। क्या करेंगे इसके साथ, छत्तीस बट्टा पच्चीस का गुणा कर देंगे। चलिए कर देते हैं छत्तीस बट्टा पच्चीस का गुणा यहाँ मिटा के, ठीक, छत्तीस बट्टा पच्चीस का यहाँ हम गुणा कर देते हैं। अब देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, छत्तीस बट्टा में आपका पच्चीस। अब इसको काट देते हैं, पच्चीस का पच्चीस कैंसिल आपका, ऊपर नीचे पच्चीस। अब क्या हो जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ चौको छत्तीस हो गया आपका, नौ चौको छत्तीस हो गया, चार एक कम चार, चार छंग चौबीस। अब ऊपर कुछ नहीं बचा आपका, एक बचा, नीचे में आपका छः बचा, इसको काट सकते हैं एक बट्टा छः रुपया। ये क्या आया, एक वस्तु का मूल्य आया, कितना आया, एक बट एक बट्टा छः रुपया। एक वस्तु को, एक वस्तु को एक बट्टा छः रुपया में बेचेगा तब उसको चौवालीस परसेंट का लाभ मिलेगा। लेकिन यहाँ पूछ रहा है एक रुपये में कितने वस्तु को बेचेगा, तो एक वस्तु को बेचेगा एक बट्टा छः रुपया में, तो एक रुपया में बेचेगा छः वस्तु को। कितना बेचेगा एक रुपया में, छः वस्तु को। पहले कितना बेच रहा था, एक रुपया में नौ वस्तु को बेच रहा था, अब एक रुपया में छः वस्तु को बेचेगा तो इसको चौवालीस परसेंट का लाभ होगा। तो एक रुपया में छः वस्तु बेचेगा, एक रुपये बराबर छः वस्तु, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा आपका, एक रुपये बराबर छः वस्तु, मतलब एक रुपये में छः वस्तु को बेचेगा तब उसको चौवालीस परसेंट का लाभ प्राप्त होगा। तो ऐसे आपको प्रश्नों को हल करना है, खतरनाक से खतरनाक प्रश्न है, इससे खतरनाक नहीं होता है लाभ में, लेकिन इसको आसानी से आप समझेंगे, बिल्कुल हल हो जाएगा। इसका हम दूसरा प्रश्न एक देख लेते हैं इसी टाइप के, फिर आपको अच्छे से हो सकता है समझ में आ जाए। ठीक, इसका अगला टाइप देख लेते हैं और लास्ट टाइप है हमारा, ठीक ना, अगला प्रकार देख लेते हैं एक और उसका उदाहरण, ठीक, आपको अच्छे से समझ में आएगा। क्या बोल रहा है, बीस वस्तुओं को एक सौ साठ रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि हो रही है, तदनुसार बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए उस व्यक्ति को दो सौ चालीस रुपये में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए। वहाँ हमको पूछा था कि एक रुपये में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए, यहाँ बोल दिया दो सौ चालीस रुपया में कितनी वस्तु बेचनी चाहिए। यहाँ बीस वस्तुओं को बेच रहा है एक सौ साठ रुपये में, क्या बेच रहा है तो समझिएगा, वैसे ही हल होगा। इसको मैं जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ थोड़ा, ठीक ना। देखिए बीस वस्तु को कितने में बेच रहा है, एक सौ साठ रुपये में। बीस वस्तु का मूल्य आपका है एक सौ साठ रुपये, तो एक वस्तु का मूल्य कितना होगा, एक सौ साठ बट्टा बीस रुपये। कितना होगा, एक सौ साठ बट्टा बीस रुपये एक वस्तु का मूल्य होगा ना। बीस वस्तु का मूल्य एक सौ साठ रुपये, तो एक वस्तु का मूल्य एक सौ साठ बट्टा बीस रुपये। बस अब आप इसको लिख लीजिए, एक वस्तु का मूल्य हमने निकाल लिया एक सौ साठ बट्टा बीस रुपये, इसको लिख लीजिए एक सौ साठ बट्टा बीस रुपये एक वस्तु का मूल्य। गुणा में अपने को करना है, क्या बेचने वाला मूल्य है, क्या है बेचने वाला मूल्य मतलब विक्रय मूल्य है। अब अपने को निकालना है पहले क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य निकालना है बीस परसेंट हानि के साथ। बीस परसेंट हानि का मतलब हुआ, इसको होल नंबर में चेंज कर लेते हैं पूर्ण संख्या में, तो बीस बट्टा सौ हो जाएगा। बीस बट्टा सौ को काटेंगे तो एक बट्टा पाँच हो जाएगा आपका। एक बट्टा पाँच इसका क्या हो गया, पूर्ण संख्या। क्या हो गया, पूर्ण संख्या। अब यहाँ क्या है, ये हानि है, हानि है मतलब नीचे वाले में ऊपर वाले को घटा देंगे, हानि मतलब नीचे में ऊपर वाले को घटा देंगे, पाँच में एक को घटा देंगे आपका चार बट्टा पाँच आएगा। कितना आएगा, चार बट्टा पाँच आएगा। और हम जा कहाँ रहे हैं, विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य की ओर जा रहे हैं, मतलब सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस की ओर जा रहे हैं, मतलब पीछे आगे से पीछे आ रहे हैं। आगे से जब भी पीछे आएंगे तो इसको उल्टा लिखते हैं, पाँच को ऊपर चार को नीचे, तो इसको हम उल्टा यहाँ लिख लेते हैं, आपका गुणा कर लेते हैं, फिर यहाँ अपने को क्रय मूल्य प्राप्त हो जाएगा। ठीक, कितना आया, चार बट्टा पाँच आया, इसको हम लिख लेते हैं पाँच बट्टा चार, पाँच बट्टा चार लिखे। अब यहाँ हल करेंगे तो हमारा क्रय मूल्य आ जाएगा, लेकिन हमको क्रय मूल्य नहीं निकालना है, हमको निकालना है क्रय मूल्य के साथ बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए, ठीक ना, बीस परसेंट लाभ कमाना है क्रय मूल्य के साथ भी। तो बीस परसेंट लाभ को होल नंबर में मतलब पूर्ण संख्या में चेंज करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, अभी हमने निकाला था एक बट्टा पाँच आता है चेंज करने पर पूर्ण संख्या के रूप में बीस परसेंट को, क्योंकि यहाँ बीस परसेंट हानि ही था। ठीक, इसको चेंज करेंगे एक बटा पाँच आएगा। अब यहाँ क्या है आपका लाभ है, लाभ के लिए क्या करेंगे, नीचे वाले को ऊपर वाले से जोड़ देते हैं, हानि में घटा देते हैं, लाभ में जोड़ देते हैं, तो पाँच एक कितना हो जाएगा आपका, छः हो जाएगा, मतलब ये कितना हो जाएगा, छः बट्टा पाँच हो जाएगा। अब छः बट्टा पाँच कहाँ से हुआ, हम क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य की ओर फिर से जा रहे हैं, ठीक, क्रय मूल्य से फिर से विक्रय मूल्य की ओर जा रहे हैं, मतलब खरीदने वाले मूल्य से बेचने वाले मूल्य की ओर जा रहे हैं, मतलब पीछे से फिर से आगे जा रहे हैं। पीछे से जब भी आगे जाएंगे तो इसमें आपका कोई चेंज नहीं होता है, इसी इसी का गुणा कर देते हैं। तो छः बट्टा पाँच का यहाँ हम गुणा कर देंगे अब, तो एक वस्तु का मूल्य अपने को आ जाएगा। छः बट्टा पाँच का यहाँ गुणा कर देंगे, छः बट्टा पाँच, तो एक वस्तु का मूल्य आ जाएगा। इसको अब हम काट देते हैं, पाँच से पाँच गया आपका, ठीक, और फिर आपका कितना हो गया, चार एक कम चार, चार चक्को सोलह और जीरो चालीस, पंद्रह, चालीस चक्को एक सौ साठ, बीस से कम बीस, बीस दूना चालीस, छः दूना यहाँ कर देते हैं, कितना आ गया बारह, मतलब बारह रुपया आ गया। कितने का एक वस्तु का मूल्य, एक वस्तु का मूल्य कितना आ गया यहाँ बारह रुपया। जब हम एक वस्तु को बारह रुपये में बेचेंगे तो बीस परसेंट लाभ होगा अपने को। एक वस्तु को बारह रुपये में बेचेंगे तो बीस परसेंट लाभ होगा। अब एक वस्तु को बारह रुपये में बेच रहे हैं तो दो सौ चालीस रुपये में कितने वस्तु बेचेंगे, ठीक ना, दो सौ चालीस रुपये में कितने वस्तु बेचेंगे वही यहाँ पूछ रहा है। तो एक वस्तु का मूल्य कितना आया, यहाँ कट कर देता हूँ अब मैं आपको, एक वस्तु बराबर बारह रुपये ठीक। तो 240 रुपये में कितने वस्तु, तो 240 बट्टे में आप 12 कर दीजिए, यहाँ जितना भी आएगा आपका 12 दूना 24 आ गया, 12 शून्य शून्य हल करेंगे 20 आ जाएगा, मतलब 20 वस्तुएं। कितना हो जाएगा इसमें आंसर आपका 20 वस्तुएं। मतलब आप 20 वस्तुएं 240 रुपये में बेचोगे तो आपको 20% का लाभ मिलेगा। मतलब 20 वस्तुएं 240 रुपये में बेचोगे तो 20% का लाभ मिलेगा। तो कितने वस्तुएं, तो एक वस्तु का रेट हमारा आया था 12 रुपये, तो 240 में जब हम 12 को भाग दे देंगे तो जितना भी आएगा उतने वस्तुएं हम बेचेंगे, तो यहाँ 20 आएगा, तो 20 वस्तुएं हम 240 रुपये में बेचेंगे तो आपको 20% का लाभ होगा। तो ऐसे आपको प्रश्नों को हल करना है और समझना है प्रश्नों को, ठीक, इस टाइप से हल करके आपको समझना है प्रश्नों को। तो ये थे आज के हमारे 7 टाइप के प्रश्न, और इसके अलावा अलग टाइप के प्रश्न नहीं होते हैं लाभ हानि में। आपको यदि प्रश्न समझ में अच्छे आए होंगे, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लाभ हानि के प्रश्न को हल कर लेंगे। तो ये थे आपके लाभ हानि का टॉपिक हमारा। तो आपको ये टॉपिक कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारी मेहनत कैसी लगी आपको, अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।